Hello winners, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक ऐसी शक्तिशाली प्रार्थना जिसको आप जितना करोगे आपकी किस्मत उतनी ही चमकेगी। मीन्स आप जो चाहेंगे आपको वो पा सकते हैं। अब ये प्रार्थना क्या है, कैसे कार्य करती है, इसके बारे में मैं बताती हूँ। ये आपके अंतर इनर सेल्फ को जो होती इनर वॉइस, उसको आप कैसे सुन सकते हैं। आपके आंतरिक ऊर्जा की शक्ति का प्रयोग करके आप अपने भविष्य को देख सकते हैं। इस तकनीक से आप अपना हर सपना पूरा कर सकते हैं जो आप चाहते हैं। इस वीडियो में मैं आपको ये अनंत शक्ति से जुड़ने की तकनीक बताऊंगी जिसके द्वारा आप अपनी मनचाही खुशियां पा सकते हैं, अपने सपने पा सकते हैं। इस तकनीक को कौन कर सकता है? इस तकनीक को वही सब कर सकते हैं जो सपने देखने की कोशिश करते हैं या सपने देखते हैं। मीन्स एक सेल्समैन कर सकता है, एक हाउसवाइफ कर सकती है, एक स्टूडेंट कर सकता है, एक बिजनेसमैन कर सकता है, एक नौकरी करने वाला युवक कर सकता है जिसको अपनी नौकरी में प्रमोशन चाहिए, एक लवर कर सकता है जिसको मैनिफेस्ट करना है अपना डिजायर्ड लाइफ पार्टनर, एक माँ कर सकती है अपने बच्चों के लिए। मीन्स कोई कुछ भी, कोई अपना किसी भी एक अच्छी विश जिसे बोलते हैं गुड विश, उसको पूरा करने के लिए आप इस टेक्निक का यूज़ कर सकते हैं। अब इस टेक्निक को आपको कैसे करना है, क्या करना है, वो मैं सभी बताती हूँ। इस टेक्निक करने से आप एक अमीर बन सकते हैं, जितना चाहे उतनी मनी मैनिफेस्ट कर सकते हैं। आप अपने अंदर की छिपी हुई अपनी शक्तियों को, अपनी प्रतिभाओं को बाहर निकाल सकते हैं। आप अपनी बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। आप अपनी कमियों को, जो लिमिटेशंस हैं, उनको दूर कर सकते हैं। और इसके द्वारा आप अपने बच्चों के एग्ज़ाम की परफॉर्मेंस को अच्छा कर सकते हैं। अगर किसी को स्ट्रेस है, किसी को एंजाइटी है, उसे आप दूर कर सकते हैं अपने नियर एंड डियर वन के लिए। अगर आपका बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हो रहा है, आपको नेम और फेम चाहिए, तो आप वो भी इस prayer से पा सकते हैं। ये इतनी शक्तिशाली prayer है कि जिसको करने के बाद आप कुछ भी हासिल कर सकते हैं जो आप चाहते हैं। जिस उद्देश्य को लेके इस prayer को करेंगे आप उसी को कर सकते हैं। prayer करनी कब है? कर, रात ठीक सोने से पहले करनी है। और आपका जो गोल है उसको आपने अपने गोल को एक फिक्स गोल होना चाहिए, स्पेसिफिक गोल होना चाहिए। मीन्स कि आपको किसके लिए prayer करनी है, आप वो बहुत स्पेसिफिक रहना चाहिए और बहुत ही क्लियर होना चाहिए। मीन्स आपको खुद ही डाउट नहीं होना चाहिए, आप खुद ही उलझे नहीं रहने चाहिए भी मैं किसके लिए prayer करना है मुझे। तो आपने क्या करना है, रात को सोने से पहले मेंटली आपको इसको prayer को बोलना है और जिससे आपको सफलता मिलेगी और प्रसिद्धि मिलेगी। अभी मैं जो एग्जांपल दे रही हूँ, मैं दे रही हूँ, आप किसी एग्ज़ाम में बैठ रहे हैं, सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए आपने कैसे prayer कर सकते हैं, मैं उसके लिए बताती हूँ। ठीक है, तो आपने क्या करना है, ठीक रात को सोने से पहले एकदम डीप ब्रीदिंग करना है, मीन्स अपने आप को रिलैक्स करना है फुल्ली। रिलैक्स करने के बाद, बैठने के बाद आपने मेडिटेटिव पोजीशन में बैठ जाइए और रिपीट कीजिए कि मैं मेरी पढ़ाई में बहुत सफल हो रहा हूँ और मुझे मेरी आनंदमयी अनंत प्रज्ञा मुझे गाइड कर रही है और मेरे परम पिता परमेश्वर मुझे मेरी हेल्प कर रहे हैं, मेरे एग्ज़ाम में मेरी मदद कर रहे हैं और जो भी मैं पढ़ाई करता हूँ वही मेरे एग्ज़ाम में आने वाला है या जो मेरे एग्ज़ाम में आने वाला है वही मेरी अनंत प्रज्ञा मुझे इंडिकेट करती है, मीन्स मुझे मार्गदर्शन देती है और मेरे पास बहुत ही परफेक्ट वंडरफुल मेमोरी है जिससे मैं एक बार पढ़ने पे ही मुझे सब चीज़ें याद रह जाती हैं और मैंने मेरा एग्ज़ाम बहुत अच्छे नंबरों से पास किया है और मेरे दैवीय कृपा, दैवीय मार्गदर्शन के अंदर अंतर्गत मैंने मेरे एग्जैक्ट उतने ही नंबर प्राप्त किए हैं जितने मुझे चाहिए। यहाँ पे मैं उतने वर्ड यूज़ कर रही हूँ, आपको अपने स्पेसिफिक नंबर को लिखना है, जो भी डिवीज़न नंबर जो भी आपको चाहिए वो करना है। इसमें आपने ईश्वर को धन्यवाद करना है, ईश्वर का नाम लेना है। आप इस prayer को अपने अकॉर्डिंग और भी चेंज कर सकते हैं। आपने देखा होगा मैंने तीन चार वर्ड्स यूज़ किए हैं, अनंत प्रज्ञा, दैवीय मार्गदर्शन। तो आपको जो भी करना है ऐसे इतने थैंकफुल होके करना है कि आप बहुत ही अच्छे से उस ब्रह्मांड, उस ईश्वरीय शक्ति को धन्यवाद कर रहे हैं जो आपकी हेल्प कर रही है और जिसकी हेल्प से आपने अचीव कर लिया है। याद रखिए अभी आपने अचीव नहीं किया है, लेकिन आपने धन्यवाद ग्रेटिट्यूड वाली फीलिंग में रह के ये prayer को रोज़ रात को बोल के सोना है और बहुत पीसफुल माइंड से सोना है, फुल ट्रस्ट के साथ बोलना है और उसके बाद सो जाना है। इसको आप देखिएगा इसके कितने अच्छे से रिजल्ट आते हैं। जब आप बोलते हैं तो आपको विजुलाइज भी करना है कि कैसे आपका वो रिज़ल्ट आ गया, आपकी मार्कशीट में उतने ही नंबर आए जितने आप चाहते हैं। तो देखिएगा कि जब आपका फाइनल रिज़ल्ट आएगा वो उतना ही आएगा। ठीक है, इसको बोलते हैं कि आप अपने आप से, अपनी अनंत प्रज्ञा से अपने आप से जब बात करते हैं तो वो सुनते हैं। ठीक है, तो आप जो भी prayer करते हैं आप अपनी जो स्पिरिट है जिसे आत्मा बोलते हैं उसके साथ कनेक्ट हो जाते हैं। इसका एक बहुत अच्छी स्टोरी है जो मैं आपको बताना चाहूँगी कि जब आप इसका ऐसे डेली प्रैक्टिस करते हैं कि मेरी अनंत प्रज्ञा मेरा मार्गदर्शन करे, तो अगर आप सिंपल एक लाइन इतना भी बोल देना कि आपका जो भी काम है, यहाँ पे मैं जर्नल कर रही हूँ, मेरी अनंत प्रज्ञा मेरा मार्गदर्शन करे, उसके बाद जो भी आपका काम है आप उसको बोल सकते हैं। तो आपको एक स्टोरी बताती हूँ मैं। एक लेडी थी जो पेरिस पेरिस जाना चाहती थी बाय फ़्लाइट। तो उसकी फ़्लाइट के ठीक एक रात पहले उसको सपना आता है कि उसकी फ़्लाइट क्रैश हो जाती है और सपने में उसे कोई कह रहा है कि आप इस फ़्लाइट से मत जाइए। और इतना जैसे वो आवाज़ सुनते हैं कि आप इस फ़्लाइट से मत जाइए और ये फ़्लाइट क्रैश होने वाली है, तो वो उठ जाती है। उठने के बाद वो नेक्स्ट डे क्या करती है, अपनी फ़्लाइट का जो टिकट है उसे कैंसिल कर देती है और नहीं जाती है। और बाद में उसे पता चलता है कि सच में वो फ़्लाइट क्रैश हो चुकी है और वो उसकी जान बच जाती है। तो इस प्रकार उसे अपनी इनर प्रज्ञा से हमेशा वो उसको <clears throat> सॉरी मार्गदर्शन के लिए prayer करके सोया करती थी। तो उसकी अनंत प्रज्ञा ने उसको, इनर सोल ने उसको गाइडेंस दी। तो ऐसे आपकी फील्ड में कुछ भी आप जिस भी चीज़ में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा कि मार्गदर्शन कहाँ से लूँ, किसी फ्रेंड से पूछूँ, किससे मेंटोर से पूछूँ, किससे पूछूँ, तो आपके अंदर इतने बड़े भगवान बैठे हुए हैं, आप उनसे पूछिए, अपनी इनर सोल से पूछिए। जब आप अपने इनर सोल से पूछते हैं तो आपको आ, उस पर भरोसा करना होगा कि जो अंदर की आवाज़ आएगी वो आपको सही से गाइड कर रही है और आप उसके अकॉर्डिंग ही कार्य करेंगे। और हमेशा याद रखिएगा, गुड विशेस के लिए ही गाइडेंस मांगिएगा। जहाँ पे बैड वर्ड शुरू शुरू हो जाए किसी से बदला लेने की भावना से करेंगे तो ये वर्क नहीं करती हैं। ओके, तो ये वर्क कैसे करता है, हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड है वो फुल्ली एक्टिव रहता है और जो हमारे अंदर हायर सेल्फ, जिसे आप परमात्मा भी बोलते हैं, आत्मा और परमात्मा का मिलन जिसे बोलते हैं, तो वो अंदर हमारी जो चेतना है वो इतनी कॉन्शियस हो जाती है, कॉन्शियसनेस को आप अचीव करते हैं तो ये सारी चीज़ें आपके साथ भी होने लगती हैं, आपको इनर गाइडेंस मिलने लगती है, जिसको आप बार बार बोलते हैं अंदर की आवाज़ सुनो, अंदर की आवाज़ सुनो। और अंदर की आवाज़ कभी ढोल और नगाड़ों के साथ सुनाई नहीं देगी, बहुत स्लो से अंदर से कुछ अपने आप को, आप कुछ करने जा रहे हो तो अंदर से एक आवाज़ आएगी जिसको कभी कभी आप बोल देते हो डाउट है, ये है, तो वो डाउट आपके अंदर की आवाज़ होती है, आपकी चेतना की आवाज़ होती है जो बताती है कि ये सही है कि गलत है आपके लिए। अगर आप उस उसको फॉलो करते हो तो आप उसे अच्छे से उस चीज़ में सक्सेस हो जाते हो। ठीक है, I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो अगर आप ऐसे prayer करके सोते हैं कि मेरी अनंत प्रज्ञा मेरा उचित मार्गदर्शन करे, रात को ठीक सोने से पहले आपको ये prayer बोल के सोना है। अभी आपने अपनी सेल्स को बढ़ाना है, बिजनेस में समझ में नहीं आ रहा सेल्स कैसे बढ़ेगी, तो उसके लिए आपने prayer को बोलना है कि मेरी अनंत प्रज्ञा मुझे मार्गदर्शन करे, अपने बिजनेस का नाम लेना है, उसकी सेल्स बढ़ाने को। और मैं ईश्वर का धन्यवाद है कि अभी मेरी सेल्स दस परसेंट बढ़ गई है, फिफ्टीन परसेंट, पचास, नब्बे, जो भी आपको परसेंटेज उसमें इंक्रीमेंट करना है परसेंटेज का, ऐसा बोल के हर रात को बोल के सोएंगे तो आपको देखना कि जब आप सुबह उठेंगे तब भी आपके सबकॉन्शियस माइंड में वो चीज़ रहेगी और आपको ऐसे ऐसे आइडियाज़ आएंगे कि आपकी जो मेंटल एनर्जी है वो बहुत अप होएगी, आपका कॉन्फिडेंस बहुत बूस्ट होगा और आपकी जो आ, बोलते हैं कि बिहेवियर में वो सब चीज़ें, कॉन्फिडेंस दूसरे वालों, सामने वालों को भी दिखेगा, आपकी पर्सनैलिटी आपकी जो है वो चेंज होने लग जाएगी। और जिस दिन पर्सनैलिटी चेंज हो जाती है उस दिन आपकी पर्सनल रियलिटी भी चेंज हो जाती है, मतलब आपकी जो अपनी वास्तविकता है वो भी चेंज हो जाती है। तो सिर्फ आप अपने थॉट प्रोसेस को चेंज करना है, मार्गदर्शन अपने इनर सोल से, अपने ही आप से आपको मार्गदर्शन लेना है, क्योंकि आपकी इनर सोल को ही आपका लाइफ पर्पस पता है, इतने जन्मों से वही आपके साथ है, आपके स्पिरिट गाइड आपके साथ हैं, तो वही आपको अच्छे से मार्गदर्शन दे सकते हैं, ना कि कोई बाहरी व्यक्ति आपको मार्गदर्शन दे सकता है। लेकिन इसमें यही है कि आपको भरोसा करना आना चाहिए। धन्यवाद मेरा वीडियो यहाँ तक देखने के लिए।